Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं Thor God of Thunder के सेवंथ पार्ट में और ये Godbomb का पहला पार्ट होने वाला है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। gorr the God Butcher ने कसम खाई थी कि वो सभी गॉड्स को खत्म करेगा, चाहे वो किसी भी युग के क्यों ना हो। जैसा कि हम पहले वाले एपिसोड्स में देख चुके हैं कि जो पास्ट का यंग thor होता है वो gorr से बड़ी मुश्किल से बचता है, बट godbutcher उसको भूला नहीं है और टाइम के अंत में जो बूढ़ा thor है उसने gorr की फौज के साथ लड़ाई की। वो तबाह हो चुके एसगार्ड में अकेला बचा है। उसे अपनी मौत की वेट थी कि तभी वहां पे अभी के टाइम का thor आ जाता है, जो कि gorr का पीछा करते हुए यहाँ तक पहुंच चुका है। क्या दोनों मिलके godbutcher को हरा पाएंगे? तो ये सीन है यंग thor का। उससे सपना आता है कि gorr उसको कहता है, उठो God of Thunder, अभी कुछ भी खत्म नहीं हुआ। अभी thor उठ जाता है। तो लड़की कहती है, तुम एक और राउंड के लिए रेडी हो क्या? वो कहती है, क्या हुआ तुम्हें? तो thor कहता है, वो अभी जिंदा है। तो वो पूछती है कौन? तो वो कहता है कोई नहीं, तुम इसके बारे में मत सोचो। तो वो कहती है, मैं बचपन से लोगों के सर फोड़ती आई हूँ और नाक तोड़ती आई हूँ, मैं एक शील्ड मेडन हूँ, किसी भेड़ चराने वाले की आम लड़की नहीं। तो thor कहता है कुछ नहीं हुआ, कोई नहीं आया। तभी वो चौंक जाता है। वो कहता है मैं बच्चे जैसा क्यों हो गया हूँ, मैं तो खुद की परछाई से ही डर गया। आज रात मुझे और कोई सपना ना आए, इसका मतलब है कि तुम्हें मुझे जगा के रखना पड़ेगा। तो वो कहती है ये तो हो जाएगा। और ये सीन है आइसलैंड का। तो यहाँ सच में gorr के वो काले जीव पहुंच चुके हैं। तो ये पहली चीखें नहीं थी जो वहां पे सुनाई देने वाली थी। उस रात को शैडो खुद आई मर्डर करने के लिए। ये सीन है फ्यूचर एसगार्ड का। तो यहाँ पे अभी वाला thor है बूढ़े king thor के साथ। तो वो पूछता है क्या मैं सच में तुम्हारे जैसा बनने वाला हूँ? तो king thor कहता है हाँ, तुम बूढ़े और समझदार बनने वाले हो और तुम्हें दाढ़ी भी आने वाली है। तो thor पूछता है ये मेरी आंख को क्या हुआ और ये बाजू तो डिस्ट्रॉयर की है ना? तो king thor कहता है क्या तुम मुझसे पागलों जैसे सवाल पूछते रहोगे या हम काम की बात करें? तुम तो ऐसे बात कर रहे हो जैसे तुमने कभी टाइम ट्रैवल नहीं किया। तो thor कहता है मैंने काफी बार किया है, बट जाके वहां पे खुद को नहीं देखा। क्या ये एसगार्ड है? यहाँ पे क्या हुआ है? सब लोग कहाँ पे हैं? तो king thor कहता है एक टाइम पे एक सवाल पूछो, चलो तुम्हारे पहले सवाल का जवाब मिलेगा कि godbutcher कहाँ है। तो thor कहता है ये तो ओडिन की हाई सीट है ना, यहाँ तो ऑल फादर के अलावा कोई भी अलाउड नहीं है। तो king thor कहता है तुमने सही कहा। तो thor कहता है इसका मतलब हम ऑल फादर हैं। तो king thor कहता है मैं हूँ, तुम अभी भी नहीं हो। वो तुमने क्या बताया था, तुम क्या हो? क्या थे तुम अवेंजर, गार्डियन ऑफ गैलेक्सी, या तुम सन में गए कि नहीं? वहां जाके तुम कॉस्मिक गॉड बने या नहीं? तो thor कहता है क्या नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं। तो वो कहता है फिर भूल जाओ अगर मैंने कुछ कहा है। तो thor कहता है अगर तुम सच में मैं ही हूँ तो तुम्हें ये सब याद क्यों नहीं है कि मैं यहाँ आऊंगा और तुमसे मिलूंगा? तो king thor कहता है मुझे इतना कुछ याद नहीं रहता और ये तो टाइम ट्रैवल है जिसके बारे में बात है, इसके तो कुछ अजीब से नियम होते हैं। तो thor कहता है मुझे टाइम ट्रैवल कभी भी पसंद नहीं आया। तो king thor कहता है तुम्हें तो वो करना ही पड़ेगा। तो वो कहता है हम क्या ढूंढ रहे हैं? तो king thor कहता है वो जा चुके हैं, वो गौर के जानवर जा चुके हैं। तो thor कहता है कहाँ गए वो? तो वो कहता है गौर ने उनको वापस बुला लिया। देखने में तो ऐसा ही लगता है 900 सालों में पहली बार एसगार्ड का आसमान इतना खाली हुआ है, उनकी घेराबंदी टूट गई। इसका मतलब हमारे पास अभी भी एक चांस है। मैं खुद को युद्ध के लिए रेडी करने वाला हूँ, तुम्हें भी यही करना चाहिए यंग थंडर गॉड। तो thor कहता है मैं तो रेडी हूँ, हमें जाना चाहिए क्योंकि गॉड मर रहे होंगे। तो king thor कहता है अगर हमने तैयारी नहीं की और ऐसे ही चले गए तो हम मारे जाएंगे। ये कोई ragnarok नहीं है बच्चे, ये तो एंडिंग है, सर्वनाश होने वाला है। ईस्ट विंग में एक चैम्बर है, क्या तुम वहाँ कभी गए हो? तो वो कहता है नहीं, ऑल फादर ने मुझे कभी भी वहाँ नहीं जाने दिया। तो वो कहता है तुम वहाँ जाओ, तुम्हें वहाँ सब कुछ मिल जाएगा, खुद को रेडी करो और मुझे डॉक पे मिलो। तो thor वहाँ जाता है, वो एक दरवाजा खोलता है और कहता है यहाँ मुझे क्या ही मिल जाएगा, मैं तो वैसे ही रेडी हूँ उस godbutcher को कुचलने के लिए। तो वो देखता है कि वहाँ पे काफी वाइन पड़ी होती है। वो कहता है चलो एक बोतल पीने से कुछ नहीं हो जाएगा। तो यहाँ हम पिछले के टाइम में यंग thor के पास पहुंच चुके हैं और यहाँ पे उस पे हमला हुआ है। वो उन काले जीवों से लड़ता है। वो कहता है तुम्हें उसी ने भेजा है ना, वो godbutcher, मुझे पता था वो जिंदा है। वो एक बाजू वाला डरपोक कहाँ पे है? उसका जो भी बचा है thor उसको छोड़ेगा नहीं। तुम कुत्ते बोलो तुम्हारा मास्टर कहाँ पे है? तो उनमें से एक जीव उस टूटे हुए पुल का टुकड़ा उस पे फेंक देता है और हम देखते हैं कि thor कहीं और पहुंच जाता है। उसको gorr की आवाज आती है। वो कहता है मेरे पसंदीदा thor, तुम्हारा स्वागत है, तुम्हारा स्वागत है उस जगह में जहाँ पे गॉड मरने के लिए जाते हैं। तो thor चिल्लाता है इस बार मैं तुम्हें काटूंगा तो तुम खड़े नहीं हो पाओगे। बट तभी gorr उसको पकड़ लेता है। वो उसको काफी पटकता है और पीटता है। वो कहता है जब हम लास्ट टाइम मिले थे तो हम कहाँ थे? तुम्हारे उन दोस्तों ने हमें डिस्टर्ब कर दिया था। तो thor चिल्लाता है। तो gorr कहता है हाँ मुझे लगता है हम यहीं थे। और ये है ब्लैक वर्ल्ड ऑफ gorr. यहाँ पे king thor कुछ कब्र के सामने खड़ा होता है। वो कहता है मेरे बच्चों मुझे माफ करना, मैंने तुम्हें निराश किया, मुझे तुम लोग माफी दे दो और मुझे शक्ति दो। अगर बच्चा कोई अभी भी बचा है मैं उसको ढूंढ लूंगा, मैं कसम खाता हूँ। वो चिल्लाता है thor क्या तुम रेडी हो खून बहाने के लिए टाइम के अंत में जाके? क्या तुम मरने के लिए रेडी हो जैसे स्टार मरते हैं? क्या तुम ट्विलाइट ऑफ द गॉड्स के मुंह पे हंसने के लिए रेडी हो? तो thor एक शराब का पीपा उठाते हुए आता है। वो कहता है हाँ मैं रेडी हूँ, बट मुझे अभी भी कुछ जवाब चाहिए कि एसगार्ड में हुआ क्या था। तो king thor कहता है यहाँ पे godbutcher आया था, 900 साल पहले वो टाइम में से निकल के आया, अपने साथ वो काले से जीव लेके आया। वो कभी ना खत्म होने वाली सेना थी। हमने उनको काफी समय तक रोक के रखा, बट हमारी गिनती कम होती गई और अंत में मैं बचा। तो thor कहता है उसने पूरे एसगार्ड को मार दिया। तो king thor कहता है वो उन्हें ले गया और बंदी बना लिया। उसका एक अपना वर्ल्ड है, एक डेड ब्लैक एंड प्लेनेट जो कि स्पेस के एज में है। वहाँ वो कुछ बना रहा है, मुझे नहीं पता वो क्या है। उसने मुझे यहाँ पे बंदी बना के रखा।
अकेले। नौ सदियों से उसके जीवों ने एसगार्ड को घेर के रखा हुआ था। ना मैं जा सकता था कहीं, ना मैं मर सकता था। मुझे तो ऐसा लगा था कि शायद एसगार्ड मेरे लिए हमेशा के लिए जेल बन गया है। बट फिर तुम आए, तुमने मुझ में जान डाल दी। इतनी सदियों में पहली बार मुझे पहले जैसे गॉड के जैसा लगा। मेरे हाथों में thor की शक्ति महसूस हो रही है पहले के जैसे, जो कि मुझे लगा था काफी समय पहले जा चुकी है। मुझे लगा था thor फोर्स मुझ में कभी भी वापस नहीं आएगी। तो thor कहता है क्या मतलब, ये तो odin force थी ना, बहुत बढ़िया, इसका मतलब अभी तुम्हारे पास अपनी है। तो वो कहता है हाँ, हमने इसका नाम बदल दिया है, ये मुझ में ऑडिन से भी ज्यादा समय तक रही है और ये फिर से एक बार मेरी है। gorr ने अपने मिनियंस को वापस बुलाया है, तो यही मौका है, उसने हमें उसके पीछे बुलाया है और हम जाएंगे हाथों में हैमर लेके। क्या तुम मेरे साथ हो? तो thor कहता है अंत तक। तो king thor कहता है तो वो मुझे शराब की पेटी दो और चलो उड़ चलते हैं। वो अपनी लॉन्ग शिप में बैठ जाते हैं। king thor कहता है अपनी रियासत के ऑनर के लिए, लास्ट आर्मी ऑफ एसगार्ड के नाम पे, the last ride of god of thunder. तो वो स्केट ब्लैथनीर में बैठ के कॉस्मिक सी में चले जाते हैं। यहाँ पे दो thor हैं और दो हैमर, और शायद फिर भी ये काफी नहीं होने वाले। यहाँ पे हम पहुंच चुके हैं यंग thor के पास। gorr कहता है इसको ले जाओ, मेरा फन हो गया, अभी तुम्हें मजा आएगा। जो भी नए साथी आए हैं उनको माइंस में ले जाओ काम करवाने के लिए, बस thor को छोड़ के। मैं चाहता हूँ ये बिल्डर्स के साथ रहे, मैं चाहता हूँ ये वहाँ हो जब काम खत्म हो जाए, मैं चाहता हूँ आखिरी कील thor ही ठोके। तो ये है अभी का टाइम ऑमनीपोटेंस सिटी में। तो यहाँ पे लाइब्रेरियन गॉड ऑफ वॉच को कहता है ऐसे खड़े मत रहो और बोलो तुमसे ये भी काम अच्छे से नहीं हुआ। तो वो कहता है कम्युनिकेशन डिवीजन ने क्रोनक से कांटेक्ट करने की कोशिश करी बट ये हो नहीं पाया। The god priest of the world ने अपने रेवंस को वहां भेजा है जहां उनका अंदाजा है कि क्रोनक्स छुपा हुआ है, बट उनका भी कोई जवाब नहीं आया। उन्होंने भी यही कहा कि फ्यूचर में बुक्स नहीं जलनी चाहिए, तुम्हें ये काम इसीलिए सौंपा गया था क्योंकि इनमें काफी हिडन वर्ल्ड की जानकारी होती है। तो वो कहता है इस सिटी में बिलियन गॉड हैं बट मैं ही शायद किसी काम का नहीं हूँ। तो गॉड ऑफ वॉच कहता है मुझे पता चला है कि यहाँ पे ही हमला हुआ था, हमें अपनी सिक्योरिटी को बढ़ाना चाहिए। तो लाइब्रेरियन कहता है डेथ एंड टैक्सीज के डिपार्टमेंट का क्या काम है, अगर मैं पूछूं तुमसे? तो वो बताता है कि उन्हें गॉड ब्लड मिला है cosmos के किसी कोने में जहाँ पे माना जाता है कि क्रोनक्स हो सकता है, बट उन्हें कोई ढूंढ नहीं पाया। तो वो पूछता है thor के बारे में पता लगा? तो वो कहता है नहीं, बिल्कुल नहीं। अभी वहां पे शैडरैक आता है, वो कहता है वो जा चुका है, वो लॉस्ट हो चुका है gorr की तरह। तो गॉड ऑफ वॉच कहता है मुझे जाना होगा, मेरा गॉडसन आज अपना पहला वर्ल्ड बना रहा है और मैं वहां जाना चाहूंगा। तो लाइब्रेरियन कहता है पार्लियामेंट का सेशन बुलाओ। तो वो कहता है क्या क्या तुम ऐसा कर सकते हो? तो लाइब्रेरियन कहता है तुम उन्हें कह देना कि अगर वो अपनी फैमिली का इतिहास चाहते हैं इन पन्नों में तो वो वैसा ही करें जैसा मैंने कहा है। वो शैडरक के पास जाता है, वो कहता है तुम मुझे godbutcher के बारे में बताओ। तो शैडरक कहता है कुछ नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, सब कुछ खत्म होने वाला है जल्दी ही, यही वे बेटर है। मुझे पता है मुझे उसकी हेल्प नहीं करनी चाहिए थी बट मुझे पता था कि यही बेटर है। तो वो कहता है हेल्प की कैसे?
तो शैडरक घबरा जाता है। वो कहता है नहीं नहीं भूल जाओ, मैं तो बस god of kittens and coconut हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। तो वो उसको पकड़ लेता है। वो कहता है झूठ मत बोलो, ये तुमने क्या लगाया है god of this god of that, तुम सच में कौन हो मुझे ये बताओ। तो वो कहता है मैं गॉड ऑफ पैनकेक हूँ। तो वो शैडरक को उठा के पटक देता है। वो उसके पास जाता है और कहता है अगर तुम सच में कोई गॉड हो ना तो यहाँ कहीं तुम्हारा नाम और फोटो होनी चाहिए, और अगर तुमने मुझे वो बुक निकालने में मजबूर किया ना तो मैं तुम्हें उसी बुक से पीटूंगा, तुमने सुन लिया ना। बट वो एक ही बात कहता है कि वही बेटर वे है। उसने सभी गॉड की चीर फाड़ करी और उसने मुझे देखने को मजबूर किया। मैंने उसकी हेल्प की ताकि मुझे देखना ना पड़े। वो मेरे पास आया और उसने मुझे कहा कि मुझे बताओ ये कैसे बनेगा, मैं सच्ची कह रहा हूँ यही बेटर वे है। वो कहता है मुझे सच सच बताओ तुम क्या छुपा रहे हो, मुझे बताओ तुम कौन हो। वो कहता है मैं तो शैडरक हूँ, मैं हूँ गॉड ऑफ गॉड ऑफ। अभी Thor भी कुछ देखता है और वो शॉक हो जाता है। वो देखता है मून साइज का बॉम्ब और शैडरक उसको बताता है कि वो है गॉड ऑफ बॉम्ब्स। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।